Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में बात करेंगे अगर आपके पास भी upstox का अकाउंट है और आप upstox अकाउंट के ज़रिए पहला शेयर खरीदना चाहते हैं तो वो कैसे खरीदें, ये हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले upstox अकाउंट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे प्लस का आइकन दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। आप जिस कंपनी का शेयर खरीदना चाहते हैं वो कंपनी यहाँ पे सर्च करेंगे। तो सबसे पहले मैं जो भी कंपनी का शेयर खरीदना चाहता हूँ वो कंपनी यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं कंपनी सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ऐड करना है। ऐड करने के बाद ये वॉच लिस्ट में सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो भी अभी कंपनी सर्च की यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी आप कंपनी सर्च किए आप उसका यहाँ पे चार्ट देख सकते हैं। अगर तो इस कंपनी का शेयर मैं बाय करना चाहता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बाई का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये कंपनी का शेयर, एक शेयर का प्राइस है ₹2.45। और यहाँ पे प्रोडक्ट में ऑप्शन आता है एक डिलीवरी का, एक इंट्राडे का। यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवरी का मतलब ये है कि आप इस शेयर को होल्ड करना चाहते हैं तो डिलीवरी सेलेक्ट करेंगे। अगर आप इस शेयर को एक ही दिन में बाई और सेल करना चाहते हैं तो इंट्राडे पे सिलेक्ट करेंगे। तो मैं डिलीवरी पे सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि मैं इस शेयर को होल्ड करना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्वांटिटी आप कितना शेयर खरीदना चाहते हैं। एक शेयर का दाम है ₹2.45। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, एक शेयर खरीद के बता रहा हूँ, तो एक शेयर का प्राइस है ₹2.45। तो यहाँ पे तो एक शेयर मैं खरीदना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऑर्डर टाइप में आ जाता है मार्केट। यहाँ पे मार्केट, जैसे कि ये मार्केट में भी ये शेयर का प्राइस चल रहा है ₹2.45 है। अगर ये आप इसको लिमिट में खरीदना चाहते हैं, जैसे कि लिमिट है और मार्केट है, तो लिमिट में होता ये है कि जैसे कि ₹2.45 है, आप ₹2.45 से अगर कम में खरीदना चाहते हैं, जैसे ही ये शेयर का प्राइस कम होता है तो आपका जो शेयर है वो ऑटोमेटिक बाई हो जाएगा। तो जैसे कि ये लिमिट की है तो लिमिट में हम कितना प्राइस रखेंगे, जैसे ₹2.45 है तो हम इसको 2 रुपया में खरीदना चाहते हैं, तो यहाँ पे 2 पे क्लिक करेंगे। तो 2 पे क्लिक करने के बाद रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करके आपका ऑर्डर बाई हो जाएगा। इसका जो शेयर मैं मार्केट प्राइस में खरीदना चाहता हूँ, जैसे कि ₹2.45 है तो ₹2.45 में खरीदना चाहता हूँ। उसके बाद यहाँ पे रिव्यू ऑर्डर का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बाई करना है। बाई करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे जबकि देख सकते हैं यहाँ पे जो भी मेरा upstox अकाउंट में बैलेंस है वो यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, इसलिए वो शेयर बाई नहीं हो पाया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका शेयर अगर बाई हो जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा कि आपका शेयर बाई हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे जो रिजेक्टेड का ऑप्शन है वहाँ पे ओपन लिखा जाएगा। उसके बाद आपका जो शेयर अगर होल्ड होगा तो होल्ड होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं पोर्टफोलियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पोजीशन, तो सबसे पहले आपका शेयर जो भी बाई कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका पोजीशन में जाएगा, यहाँ पे आपका शेयर यहाँ पे लिखा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे होल्डिंग में चला जाएगा। जैसे कि ये मेरा शेयर है वो होल्डिंग में लगा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये शेयर को मैंने 1 रुपया 17 पैसा में खरीदे थे और अभी इसका प्राइस हो चुका है 2 रुपया 45 पैसा, यानी कि ये शेयर अभी तक 109.40% की वृद्धि हो गई है। एक और शेयर मैंने खरीदा है तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें लॉस गया हुआ। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से शेयर को बाई कर सकते हैं। अगर आप शेयर को सेल करना चाहते हैं तो जो भी शेयर होल्डिंग में लगा हुआ है तो यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेल का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी शेयर है वो सेल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से शेयर को बाई और सेल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.